Hello friends, welcome back to our channel. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले यहाँ पे Pedagogy of physical science के अंदर में क्वेश्चन आता है qualities of a good physical science teacher या quality of a science teacher, इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको यही आंसर देना। देखेंगे क्या क्या क्वालिटी रहता है physical science teacher के अंदर। शिक्षक शिक्षा प्रणाली का केंद्र अंग है, यानी कि सेंट्रल पॉइंट होता है टीचर। शिक्षक इतिहास का निर्माता होता है। एक भारतीय प्रार्थना के अनुसार शिक्षक एक ब्रह्मा है, निर्माता है, वह एक भगवान विष्णु है, वह भगवान महेश्वरा है, वह संपूर्ण ब्रह्मांड है। अच्छे शिक्षकों के बिना सर्वोत्तम प्रणाली का भी असफल होना तय है, और वहीं अगर अच्छे शिक्षकों से व्यवस्था के दोषों को भी काफ़ी हद तक दूर किया जा सकता है। यानी कि बोला जा रहा है कि अगर अच्छे शिक्षक नहीं होंगे तो कितना भी आपका अच्छा प्रणाली होगा तो वो असफल रहेगा, लेकिन अगर वहीं अच्छे शिक्षक है आपके पास और प्रणाली आपका अच्छा नहीं है तो उसको ठीक किया जा सकता है। शिक्षक का कार्य केवल सूचना देना ही नहीं है, बल्कि उसे नैतिकता का प्रचार करने के लिए समाज सुधारक का कार्य भी करना होता है। कबीर ने गुरु को भगवान से भी ऊंचा दर्जा दिया है। पूर्ण शैक्षिक पुनर्निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण कारक शिक्षक के व्यक्तिगत गुण, उसकी शिक्षा योग्यता, उसका व्यावसायिक प्रशिक्षण और वह स्थान है जो वह school के साथ साथ समुदाय में रखता है। एक school की प्रतिष्ठा उस पर काम करने वाले शिक्षकों के प्रकार पर निर्भर करती है। आदर्श शिक्षक यानी कि आइडियल टीचर में निम्नलिखित गुण होने चाहिए। पहला है अभिभाषण, भौतिक उपस्थिति, आशावाद, धीरज, उत्साह, अच्छा सोच, अच्छी सोच, सहानुभूति, छात्रवृत्ति, अच्छी जीवन शक्ति। उसके बाद है व्यक्तिगत गुण, विज्ञान विषयों में रुचि, विज्ञान के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण, साधन संपन्नता, आत्मविश्वास, संवेगात्मक संतुलन, उत्तम स्वास्थ्य, दृढ़ संकल्प, प्रभावशाली व्यक्तित्व। और उसके बाद है व्यवसायिक गुण, विषय वस्तु का ज्ञान, विषय वस्तु के प्रस्तुतिकरण का ढंग, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का ज्ञान, विभिन्न शिक्षण विधियों का ज्ञान, विज्ञान संबंधी प्रयोग एवं अनुसंधान में रुचि, बालकों की कठिनाइयों को समझना, अभ्यास कार्यों का प्रोत्साहन देना। उसके बाद सामाजिक गुण, नेतृत्व की क्षमता, सामाजिकता की भावना, पक्षपात रहित व्यवहार, न्यायप्रिय। उसके बाद हम अन्य प्रमुख गुण के बारे में चर्चा करेंगे। पहला तो विषय का ज्ञान। विज्ञान के शिक्षक को अपनी विषय का पूर्ण ज्ञान होना चाहिए, तभी वह अपने छात्रों के साथ पूर्ण न्याय कर सकता है। विज्ञान के ज्ञान के साथ ही उसे भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान आदि का विस्तृत ज्ञान होना चाहिए। व्यवसायिक गुण, बालक बहुत कुछ शिक्षक के कार्य, दर्शन आदि से सीखता है। जैसा शिक्षक का दर्शन होगा वैसा ही बालक अपना जीवन में दर्शन बनाने की चेष्टा करेगा। इसी कारण शिक्षक को आशावादी बनने के लिए कहा गया है। उसके बाद है यहाँ पे वैज्ञानिक दृष्टिकोण। आधुनिक युग में वैज्ञानिक प्रवृत्ति यह है कि किसी तथ्य या बात को ग्रहण किया जाए जो प्रमाण युक्त तथा तर्कसंगत हो। इसी कारण विज्ञान के शिक्षक को वैज्ञानिक दृष्टिकोण का होना ही परम आवश्यक है। यदि उसका वैज्ञानिक दृष्टिकोण नहीं होगा तो वह अपने छात्रों में इस दृष्टिकोण को उत्पन्न नहीं कर सकेगा जो कि उनके लिए अत्यंत आवश्यक है। उसके बाद है आदर्श नागरिक। विज्ञान का शिक्षक एक आदर्श नागरिक हो, अर्थात उससे आदर्श नागरिकता के गुणों का समावेश हो और वह उसके अनुसार आचरण करता हो। उसे नागरिक के कर्तव्य तथा अधिकारों का पूर्ण ज्ञान हो। उसके बाद है नई वैज्ञानिक घटनाओं का ज्ञान। विज्ञान के शिक्षक को समाज की आधुनिकतम वैज्ञानिक घटनाओं से अवगत रहना आवश्यक है। इनके ज्ञान के अभाव में वह अपने छात्रों की रुचि विषय के प्रगत प्रति जागृत नहीं कर पाएगा। उसके बाद देखेंगे सामाजिक गुण। विज्ञान का शिक्षक पाठ्यक्रम निर्माण करता होता है, उसे इस कर्तव्य को पूरा करने के लिए समाज की ओर ध्यान देना पड़ता है। उसे अपनी पाठ्य सामग्री तथा उद्देश्य समाज से लेने पड़ते हैं। इस कारण उसका यह मुख्य कर्तव्य हो जाता है कि वह इन उद्देश्यों की प्राप्ति करें। उसके बाद है व्यक्तित्व यानी कि पर्सनैलिटी। शिक्षक का व्यक्तित्व ही सफल शिक्षण की आधारशिला है। विज्ञान के शिक्षक की व्यक्तित्व में जीवन शक्ति, अच्छा स्वास्थ्य, सत्य आचरण, धैर्य, सहनशीलता, तत्परता, उत्साह, निष्ठा आदि होना चाहिए। उसके बाद है माननीय मानवीय संबंधता का गुण। विद्यालय में शिक्षकों को छात्रों, अपने साथी शिक्षकों, अभिभावकों, विद्यालय के कर्मचारियों, विद्यालय प्रशासकों, समुदाय, खेलकूद के सामान विक्रेता, व्यावसायिक संगठनों आदि से संबंध स्थापित करने पड़ते हैं। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है विज्ञान के शिक्षण का ज्ञान। विज्ञान के शिक्षण के लिए प्रशिक्षित होना अत्यंत आवश्यक है। यदि उसको प्रशिक्षण नहीं मिलेगा तो वह आधुनिक शैक्षणिक विचारधारा तथा विविध नवीन शिक्षण पद्धतियों से अपने को अवगत नहीं करा सकेगा। उसके बाद है शिक्षण की स्वतंत्रता। विज्ञान के शिक्षक को विभिन्न समस्या, वाद विवाद प्रकरणों तथा विषयों का शिक्षण करना पड़ता है। इसके लिए उसे शिक्षण की स्वतंत्रता की आवश्यकता है। इसे छात्रों को सत्य विषय वस्तु तथा तथ्यों को ग्रहण करने, करना ही सिखाना है। उसके बाद है प्रयोग करने की योग्यता। विज्ञान शिक्षण में प्रयोग का विशेष स्थान है, अतः विज्ञान के अध्यापक में विभिन्न प्रयोग करने की क्षमता होनी चाहिए। प्रयोगशाला में जहाँ तक संभव हो उसे प्रयोग अत्यंत सावधानी से करनी चाहिए। उसके बाद है वैज्ञानिक संस्कृति का ज्ञान। उसे वैज्ञानिक का पूरा पूरा ज्ञान होना चाहिए। न्यूटन, एडिसन ने विज्ञान के क्षेत्रों में क्या और कैसे महत्वपूर्ण कार्य किए हैं, इसका ज्ञान उसके, इसके लिए, उसके लिए परम आवश्यक है। प्रयोगशाला संचालन की योग्यता। विज्ञान अध्यापक में प्रयोगशाला के संचालन की विशेष योग्यता होनी चाहिए। वह विभिन्न यंत्रों का प्रयोग करना भली प्रकार जानता हो तथा आवश्यकता पड़ने पर उन्हें ठीक भी कर लेता हो। लास्ट पॉइंट है नवीन मूल्यांकन विधियों का ज्ञान। विज्ञान अध्यापक को नवीन प्रकार की मूल्यांकन प्रविधियों का भी ज्ञान होना चाहिए। उसे बुद्धि परीक्षाओं, अभिरुचि परीक्षाओं, वैज्ञानिक परीक्षाओं के विषय में भी जानकारी रखनी चाहिए। तो ये हमारा कुछ मैक्सिमम पॉइंट्स था qualities of physical science teacher से रिलेटेड। उम्मीद करता हूँ आपको सही में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना, और मैंने पूरा प्लेलिस्ट बना दी यहाँ पे, आप जाके देख सकते हैं, हर एक कोर्स इसका आपको मिल जाएगा। Thanks for watching this video.